दोस्तों ये देखिए मैं नया ब्लॉगिंग सेटअप मंगाया हूँ जो कि अभी आप लोगों के सामने Unboxing करके दिखाऊंगा और इसका क्वालिटी भी आपको बताऊंगा और ये कितना का पड़ा ये भी बताऊंगा। मैं आपको स्क्रीनशॉट सबका लगा दूंगा कि किसका कितना प्राइस है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करके देखता हूँ। अभी इसको मैं अनबॉक्स नहीं किया हूँ, आप लोगों के सामने मैं अनबॉक्स करना चाहता हूँ। तो चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ कि इसका क्वालिटी कैसा है। तो देखिए ये ट्राइपॉड है, ब्लॉगिंग ट्राइपॉड है। तो चलिए इसको मैं अनबॉक्स कर लेता हूं और आपको बताता हूं कि इसका क्वालिटी कैसा है। तो चलिए इसको रिमूव करता हूं। दोस्तों देखिए देखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है और इसको मैं सेटअप करके और माइक भी मंगाया हूँ। देखिए इसको आप जिस तरह से रोटेट करना चाहेंगे उस तरह से ये रोटेट हो जाता है। ये बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का है और सॉफ्ट लग रहा है, काफ़ी अच्छा दिया है फ्लिपकार्ट वाला ने। तो चलिए इसको यहाँ पे साइड में रख देते हैं। उसके बाद में मैं फिर से माइक को अनबॉक्स करता हूँ। तो चलिए यहाँ से माइक को ओपन कर लेता हूँ। मैं ब्लॉगिंग माइक भी मंगाया हूँ। सब कितना का पड़ा है और कि, किसका कितना प्राइस है सब मैं एक एक करके आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो में एंड तक बने रहें, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है Friends. अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो चलिए देखिए ये ये माइक का ब्लॉगिंग माइक है। ये माइक का क्या है कि नॉइज़ फ़िल्टर है और इसी में माइक भी है। तो चलिए इसको मैं रिमूव करके आपको दिखाता हूँ। तो देखिए ये माइक है और ये नॉइज़ फ़िल्टर है। इसको इसलिए दिया जाता है ताकि अगर आप मार्केट में या शोर शराबा में वीडियो शूटिंग करेंगे तो बाहर का नॉइज़ आवाज़ ये कैप्चर ना करे, इसलिए इसको दिया जाता है। तो चलिए फिर से इसको फिट कर देता हूँ और इसका साउंड क्वालिटी भी मैं आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो चलिए इसको साइड में रख लेते हैं। उसके बाद मैं इसको फिर से देख लेता हूँ कि इसमें माइक, और ये देखिए ये जो दिया जाता है इसमें माइक को सेटिंग करना है। तो सारा सेटअप करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और ये देखिए ये दो वायर है, तो एक वायर जो कि इसमें देखिए कैमरा लिखा हुआ है, ये आप डीएसएलआर में लगा के और अपना वीडियो बना सकते हैं। और ये जो लिखा हुआ है स्मार्टफोन, ये क्या है कि एक स्मार्टफोन में जाएगा और एक मैक में जाएगा। सारा प्रोसेस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि इसको कैसे सेटिंग करना है। तो वीडियो में एंड तक बने रहें। तो चलिए अब एक ये मोबाइल कवर को मैं देख लेता हूँ ऑन करके। तो मोबाइल कवर भी मैं मंगाया हूँ साइड से ही, तो इसको ऑन करके देख लेता हूँ। तो देखिए ये है मोबाइल कवर, जो कि ट्राइपॉड के साथ में जो मिलता है वो यूज नहीं कर सकते हैं आप, क्योंकि यहाँ पे कटा हुआ उसमें नहीं रहता है और इसमें कटा हुआ है। तो यहीं पे माइक को आप इंस्टॉल करेंगे और सेट करेंगे। तो चलिए ये जितना भी ये सब कवर है इसको साइड में रखता हूँ और आपको सेट करके बताता हूँ कि कैसे इसको यूज करना है। सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो में एंड तक बने रहें। तो चलिए इसको सेटिंग कर लेता हूँ। देखिए ये आया है ट्राइपॉड के साथ ये मोबाइल होल्डर, जो कि यहाँ पे देखिए कहीं भी कटा हुआ नहीं है, और ये जो अलग से मैं मंगाया हूँ ये यहाँ पे कटा हुआ है, तो यहीं पे माइक इंस्टॉल होगा। तो चलिए इसको सेट कर लेता हूँ और आपको बताता हूँ। तो देखिए इसको क्या करना है कि इसी तरह से इसको एक मिनट, पहली फर्स्ट टाइम मैं भी अपना सेटअप सेटिंग कर रहा हूँ और फर्स्ट टाइम ये Unboxing Video है, तो आप लोग देख सकते हैं कि फर्स्ट टाइम में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है कोई भी चीज़ में। तो इसको मैं सेटिंग कर लेता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैं इसमें सेटिंग कर लिया और इसको ऐसे टाइट कर देना है। उसके बाद में चलिए इसको भी मैं सेटिंग कर लेता हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए ये स्मार्टफोन वाला है, तो चलिए इसको मैं सेटिंग कर लेता हूँ। तो इसको यहाँ पे लगा देना है। ध्यान देना है आपको कि ये जब आप लगाएंगे तो यहाँ पे सही से आप सेटिंग कर देंगे तभी आपका यहाँ पे सही से, अगर सेटिंग नहीं होगा तो आप जितना भी बोलेंगे आपका वॉइस को ये रिकॉर्ड नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे ध्यान से आपको इसको बैठा देना है। उसके बाद में आपको क्या करना है कि ये जो पिन है उसको मोबाइल में लगा देना है। तो ये मैं आपको लगा के बताऊँगा, पहले मैं ट्राइपॉड को सेट कर लेता हूँ। तो चलिए ट्राइपॉड में ये मोबाइल होल्डर को मैं सेटिंग कर लेता हूँ फटाफट। ये देखिए मोबाइल होल्डर को मैं सेट कर लिया और ये जो है वो 360 डिग्री ये मूव करता है, आप इधर उधर करके वीडियो बना सकते हैं। तो फ़िलहाल इसको मैं अभी टाइट कर देता हूँ ताकि आपको सही से समझा सकें। तो चलिए, तो देखिए इसको क्या करना है कि यहाँ पे इसको फिट कर लेना है। तो चलिए मैं फिट कर लेता हूँ। तो देखिए ये फिट हो गया, सॉरी मैं उल्टा फिट कर दिया। तो फिर से मैं इसको निकाल लेता हूँ और फिर से यहाँ पे फिट कर देता हूँ। तो देखिए इसको यहाँ पे फिट करना है, सही से आप लोग बचा के फिट करेंगे ताकि ये टूटे ना। तो देखिए ये फिट हो गया यहाँ पे। फिट होने के बाद में इसको क्या करना है कि आपको मोबाइल फ़ोन में लगा देना है। तो चलिए मैं मोबाइल फ़ोन में लगा के आपको बताता हूँ। तो देखिए ये है मेरा मोबाइल फ़ोन। तो देखिए फ्रेंड्स ये मोबाइल को क्या करना है कि मोबाइल होल्डर में इसको सही से फिट कर देना है। तो चलिए मैं मोबाइल को सही से फिट कर देता हूँ मोबाइल होल्डर में। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं फिट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ। ये मोबाइल होल्डर मोबाइल में फिट हो गया। उसके बाद में क्या करना है कि इसको मोबाइल के यहाँ पे 3.5 mm का जो जैक है इसमें आपको इसको इंस्टॉल कर देना है। तो इसको मैं लगा दिया।
उसके बाद में आपको क्या करना है कि देखिए इस तरह से पकड़ के और वीडियो बनाना है। तो चलिए मैं इसका भी साउंड क्वालिटी को आपको बता रहा हूँ। अभी जो आप साउंड सुन रहे हैं ये इसी माइक से साउंड आवाज़ आ रहा है आपको। तो देखिए इसका साउंड क्वालिटी भी आपको पता चल गया होगा। तो देखिए आप लोग वीडियो बनाते समय आपको एक बात ध्यान में देना है कि अपने हाथ को अपने मुंह से ज़्यादा डिस्टेंस में नहीं रखना है, नहीं तो आपका माइक का जो वॉइस क्वालिटी है वो अच्छा नहीं आएगा। तो आप लोग बोलेंगे कि माइक शायद अच्छा नहीं है, तो लगभग आप एक मीटर के डिस्टेंस पे अपने मुंह से हाथ को रखना है। अगर ज़्यादा दूर आप ऐसे करके रखेंगे तो आपका वॉइस क्वालिटी अच्छा नहीं आएगा। तो कोशिश करें कि आप ज़्यादा दूर ना रखें। तो देखिए अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं इसी माइक से आ, आपको आवाज़ सुनाई दे रहा है। तो आपको पता चल गया होगा कि इस माइक का वॉइस क्वालिटी क्या है। और तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि ये सब मुझे कितना का पड़ा है। तो ये जो आप माइक देख रहे हैं ये मुझे पड़ा है आठ सौ चौवन रुपया का पड़ा हुआ है। और ये जो आपको ट्राइपॉड नज़र आ रहा है ये ट्राइपॉड मुझे चार सौ इक्यानवे रुपया के पड़ा है। और ये जो मोबाइल होल्डर आपको नज़र आ रहा है ये मोबाइल होल्डर मुझे दो सौ इक्यासी रुपया के पड़ा है। टोटल मुझे सोलह सौ पैंतालीस रुपया के ये सेटअप पड़ा है। तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी फ्लिपकार्ट से जाकर परचेज कर सकते हैं। और अगर आप अमेज़न से भी परचेज करना चाहते हैं तो वहां से भी परचेज कर सकते हैं। लेकिन मुझे सोलह सौ पैंतालीस रुपया की ये पूरा सेटअप पड़ा है। अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो मैं मेरे चैनल पे आप रेगुलर ब्लॉग वीडियो आएगा, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस माइक का वॉइस क्वालिटी आपको कैसा देखने के लिए मिल रहा है। तो चलिए मैं मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।